नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manoj comics की एक और मज़ेदार कॉमिक्स, JADUI KEEL। JADUI KEEL, लेखक AMIT GUPTA, कला दिग्दर्शक प्रताप मुलिक, चित्रांकन CHANDU, PRAFULL GADE। बहुत पुरानी बात है, कन्नौज नगर में धनीराम नाम का एक सेठ रहता था। वह बहुत धनवान था तथा दूर दूर तक उसकी ख्याति फैली हुई थी। उसके शिवराज और बलराज नाम के दो पुत्र थे, जिनसे वह बहुत प्यार करता था। अचानक एक दिन धनीराम बीमार पड़ गया और एक बार चारपाई पकड़ने के बाद फिर चारपाई से नहीं उठ सका। एक दिन अपनी मौत का समय निकट जान उसने अपने दोनों पुत्रों को निकट बुलाया और बोला, मेरा अंतिम समय निकट आ चुका है बेटो, शायद मैं चंद दिनों का और मेहमान हूँ। ऐसा न कहिए पिताजी। दुखी होने से कोई फायदा नहीं बेटो, जो कुछ भी इस समय कह रहा हूँ तुम दोनों उसे ध्यान से सुनो। मेरे पास धन का एक बहुत बड़ा खजाना है। वह खजाना भौंसली पहाड़ी के पास पीपल के पेड़ के नीचे दबा है। तुम मेरे मरने के बाद उस खजाने को निकाल लेना और दोनों आपस में बांट लेना। लेकिन पिताजी, मुझे रोको मत मेरे बच्चों, मुझे कहने दो, मेरी कुछ नसीहतें ही बाद में तुम्हारे काम आएंगी। सुनो, तुम दोनों भाई हमेशा की तरह प्रेम से रहना और कभी आपस में झगड़ा ना करना, वरना मेरी आत्मा को बहुत दुख होगा। पिताजी, हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि हम दोनों भाई कभी भी आपस में झगड़ा नहीं करेंगे। और सेठ धनीराम अगले दिन ही स्वर्ग सिधार गया। पिताजी, जब दस बारह दिन गुजर गए तो बलराज अपने बड़े भाई शिवराज से बोला, अब हमें भैंसली पहाड़ी के पास पीपल के पेड़ के नीचे दबा पिताजी का खजाना निकाल लाना चाहिए भैया। मैं भी यही सोच रहा था छोटे। फिर कब चलने का विचार है भैया? आज रात को ही चलेंगे। ठीक है। और उसी रात शिवराज और बलराज कुदाले लेकर भैंसली पहाड़ी के पास पीपल के पेड़ के नीचे पहुंच गए। हमें यहाँ खुदाई करनी चाहिए। पिताजी के कहे अनुसार खजाना यहीं कहीं दबा होना चाहिए। ठीक है। फिर शिवराज और बलराज कुदालों से जमीन खोदने लगे। कुछ देर की खुदाई के पश्चात, शायद कुदालें किसी बर्तन या धातु के बक्से से टकराई हैं बलराज। हाँ भैया, लगता तो ऐसा ही है। अब जमीन जरा सावधानी से खोदना, कहीं बर्तन या बक्सा टूट ना जाए। ठीक है भैया। गड्ढे से मिट्टी हटाने के पश्चात, ओह, यह रहा बक्सा, चलो इसे निकालें। फिर जब उन दोनों ने बड़ी सावधानी के साथ उस बक्से को निकालकर खोलकर देखा तो उनकी आंखें चुंधिया गई। वाह, इतने ढेर सारे हीरे जवाहरात, अब तो हमारी जिंदगी संवर जाएगी।
अगले ही पल बलराज के दिल में लालच आ गया और वह सोचने लगा, अगर मैं पिताजी की इकलौती संतान होता तो यह सारा धन मुझ अकेले का ही होता, मगर अब भैया इस धन में से आधा धन बांट लेंगे। नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। मुझे कोई ऐसी तरकीब लड़ानी चाहिए ताकि मैं अकेला इस सारे धन का मालिक बन जाऊं। अरे हाँ, अगर मैं इसी वक्त भैया की हत्या कर दूं तो मैं सारे धन का अकेला मालिक बन सकता हूं। लेकिन नहीं, मैं ऐसा नहीं करूंगा। इंसान की हत्या करना एक जघन्य पाप है, अतः इस पाप को सर लेना अच्छा नहीं होगा। मैं किसी और तरीके से इस सारे धन को प्राप्त करने की कोशिश करूंगा। तुम किस सोच में डूब गए बलराज? चलो इस बक्से को लेकर जल्दी से हवेली लौट चले। आ हाँ, आप ठीक कहते हैं भैया, चलिए चले। फिर दोनों भाई बक्से को उठाकर अपनी हवेली ले आए। तुम इस खजाने का जिक्र किसी के आगे न करना बलराज। क्यों? अगर राजा को इस खजाने का पता चल गया तो वह सारा धन हथिया सकता है। ऐसी दशा में खजाना हमारे हाथों से निकल जाएगा। ओह, मैं समझ गया भैया। मगर दूसरे ही पल बलराज के दिल में बुरे बुरे विचार आने लगे। कहीं भैया भी मेरी तरह पूरा खजाना प्राप्त करने के चक्कर में तो नहीं है। हो सकता है ये इसलिए मुझसे किसी से इसका जिक्र न करने के लिए कह रहे हों। जरूर ऐसी ही बात होगी। लेकिन मैं भैया को उनके मकसद में कामयाब नहीं होने दूंगा। मैं शीघ्र ही उनके झंझट से मुक्ति पाने की कोशिश करूंगा। फिर उन्होंने वह खजाना एक सुरक्षित स्थान पर छिपा दिया और सो गए। लेकिन वह बची खुची रात बलराज ने बिस्तर पर करवटें बदलते हुए ही गुजारी। अगले दिन बलराज एक सिद्धस्थ तांत्रिक के पास पहुंचा। प्रणाम बाबा। जीते रहो बेटा, बैठो। कहो बेटा, मेरे पास कैसे आना हुआ? उत्तर में बलराज ने तांत्रिक को एक थैली भेंट की। इसमें एक हजार स्वर्ण मुद्राएं हैं बाबा। क्या सच? हाँ। कहो बेटे, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? मुझे तांत्रिक को अपना मकसद बता देना चाहिए, तभी यह कोई सही उपाय कर सकेगा। किस सोच में डूब गए हो बेटे? अगर मैं तुम्हारे किसी काम आ सका तो मुझे खुशी होगी। तब बलराज ने तांत्रिक को खजाने के बारे में बताते हुए कहा, जहां तक मेरा ख्याल है, मेरा बड़ा भाई अकेला ही खजाने को हजम कर जाने का इरादा रखता है और मैं यह चाहता हूं कि सारे खजाने का मालिक मैं अकेला बनूं। ओह, लेकिन यह भी तय है कि भैया के जीते जी मैं अकेला खजाने का मालिक नहीं बन सकता बाबा। हम, अब आप कोई ऐसा उपाय करें कि भैया जिंदा भी रहे और मैं अकेला खजाने का मालिक भी बन जाऊं। तुम चिंता ना करो बेटा, हम ऐसा ही कोई उपाय करेंगे। सच? हम पर यकीन करो बेटे, हम तुम्हें निराश नहीं करेंगे। फिर तांत्रिक ने तंत्र पढ़कर उसे एक कील दी। मैं इस कील का क्या करूं बाबा? सब्र रखो, हम तुम्हें इसका गुण भी बताते हैं।
सुनो, जब तुम्हारा भाई सो रहा हो तो इस JADUI KEEL को उसके सिर में ठोक देना, वह तुरंत मोर बन जाएगा। इससे तुम्हारा उद्देश्य पूरा हो जाएगा, यानी वह जीवित भी रहेगा और तुम्हारे मार्ग में रुकावट भी नहीं बनेगा। वाह, यह हुई ना बात। अच्छा बाबा, अब मैं चलता हूँ। फिर बलराज तांत्रिक से विदा लेकर अपनी हवेली की तरफ चल पड़ा। तांत्रिक ने भैया से छुटकारा दिलाने के लिए मुझे बहुत अच्छा उपाय बताया है। अब मैं भैया की हत्या करने के पाप से भी बच जाऊंगा और सारा खजाना भी मेरा हो जाएगा। हवेली में वापस लौटकर वह अपने बड़े भाई शिवराज के साथ नित्य के कामकाज में जुट गया। बेचारा शिवराज जरा भी उसके मन की बात नहीं भांप पाया। जब रात हुई और शिवराज खा पीकर गहरी नींद सो गया तो बलराज JADUI KEEL और हथौड़ी लेकर शिवराज के शयन कक्ष में जा पहुंचा। वाह, खूब गहरी नींद सो रहे हैं। मुझे भैया के सिर में JADUI KEEL ठोकने का इससे अच्छा अवसर नहीं मिलेगा। अगले ही पल ठक, पीड़ा से शिवराज की नींद टूट गई और वह बुरी तरह छटपटाने लगा। बलराज, मेरे भाई, यह तुम क्या कर रहे हो? मुझे बहुत पीड़ा हो रही है। आह, मैं दर्द से मर जाऊंगा। मेरे भाई, तुम मुझ पर ऐसा कठोर जुल्म मत करो। लेकिन बलराज का मन नहीं पसीजा। फिर जैसे ही बलराज ने शिवराज के सिर में पूरी JADUI KEEL ठोकी, वैसे ही वह मोर बन गया। अब अगर अपनी जान की खैर चाहते हो तो तुरंत यहाँ से भाग जाओ भैया, वरना बेमौत मारे जाओगे। जाओ, भाग जाओ। पीयूं पीयूं पीयूं। तुम अकेले ही पिताजी का सारा खजाना हथियाने के चक्कर में थे, इसलिए मैंने तुम्हें JADUI KEEL से मोर बना डाला। अब तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम यहाँ से दूर, बहुत दूर चले जाओ। ओह, बलराज बहुत बड़ी गलतफहमी का शिकार हो गया है, लेकिन अब मैं इसे कैसे समझाऊं कि मेरा ऐसा कोई बुरा इरादा नहीं था। लेकिन यह भी तो हो सकता है कि बलराज के दिल में ही पिताजी का सारा खजाना अकेले हड़पने का कुविचार आ गया हो और इसलिए इसने मेरे सिर में JADUI KEEL ठोकी हो। यदि सच्चाई यही है तो इस समय मेरा यहाँ से चुपचाप चले जाना ही बेहतर होगा, वरना बलराज मुझे मार डालेगा। अगर मैं जिंदा रहा तो हो सकता है कि एक दिन भगवान की कृपा से मैं पुनः मोर से इंसान बन जाऊं। उसी विचारों में डूबा देख बलराज डंडा उठाते हुए उसकी तरफ बढ़ा। लगता है तुम यहाँ से आसानी से नहीं भागोगे, ठहरो, मैं तुम्हें अभी मजा चखाता हूँ। लेकिन इससे पहले कि बलराज उस पर डंडा बरसा पाता, ठीक है बलराज, मैं जा रहा हूँ, लेकिन ध्यान रखना, ईश्वर एक दिन तुम्हें तुम्हारे किए की सजा अवश्य देगा। चलो, भैया से पीछा छूटा। उड़ता उड़ता मोर रूपी शिवराज एक जंगल में जा पहुंचा। फिर उड़ते उड़ते वह नदी के किनारे एक महात्मा के आश्रम पर पहुंच गया।
मुझे इन्हीं महात्मा की शरण में रहना चाहिए। हो सकता है इनके आशीर्वाद से ही मुझे मोर के शरीर से मुक्ति मिल जाए। और वह ध्यान मग्न महात्मा के सामने जाकर बैठ गया। महात्मा ने जब आंखें खोली तो एक मोर को अपने सामने देख उन्होंने उसके सामने अन्न के दाने डाले। मोर बना शिवराज उन्हें चुगने लगा। इस तरह उसे महात्मा के आश्रम में रहते हुए कई दिन बीत गए और इन कुछ ही दिनों में महात्मा को उससे बेहद लगाव हो गया। वे उसका पूरा पूरा ख्याल रखने लगे। लो, खा लो बेटे। लेकिन एक दिन एक कुत्ता आश्रम पर पहुंचा और वह मोर पर झपट पड़ा। यह देख महात्मा डंडा लेकर कुत्ते की तरफ दौड़े। अरे दुष्ट, यह क्या करता है, छोड़ इसे। महात्मा को देखकर कुत्ता भाग गया। महात्मा ने मोर को उठाया। ओह, यह तो बुरी तरह जख्मी हो गया है। शायद तुम्हें बहुत दर्द हो रहा है बेटे, लेकिन घबराओ नहीं, मैं अभी तुम्हारा उपचार करता हूँ। फिर महात्मा उसके घावों पर दवा लगाने लगे। दवा लगाते लगाते अचानक ही उनकी नज़र मोर के सिर में धसी कील पर चली गई। अरे, इसके सिर में तो कील धसी है। शायद तुम्हें इस कील से बहुत तकलीफ हो रही है बेटे। ठहरो, मैं अभी तुम्हारे सिर से इस कील को निकाल देता हूँ। फिर महात्मा मोर के सिर से कील निकालने लगे। धैर्य रखो बेटे, अभी इस कील के निकलते ही तुम्हारा सारा दर्द दूर हो जाएगा। महात्मा ने जैसे ही उसके सिर से कील निकाली। प्रणाम महात्मन, आपके इस उपकार को मैं कभी नहीं भूल पाऊंगा। ओह, यह क्या करिश्मा हो गया। तुम कौन हो बेटा और यह सब क्या चक्कर है? तब शिवराज ने उन्हें सारा वृत्तांत सुनाते हुए कहा, यह मेरे छोटे भाई बलराज की कारस्तानी थी महात्मा जी। धन के लोभ में उसी ने मुझे मोर बना दिया था। ओह, मुझे अपने छोटे भाई से ऐसी आशा नहीं थी कि वह पिताजी का पूरा खजाना हासिल करने के लिए मेरे साथ ऐसा सलूक भी कर सकता है। अब तुमने अपने छोटे भाई के विषय में क्या सोचा है बेटे? वह मेरा छोटा भाई है महात्मा जी, नादान है, मैं उसे माफ़ कर दूंगा। माफ़ करने के बजाय उसे सबक देना ठीक रहेगा बच्चा, ताकि वह भविष्य में फिर किसी के साथ बुरा व्यवहार ना करे।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
धन्यवाद।